Tax से जुड़े हर उलझनों को दूर करने के लिए हम हाजिर हैं लेकर आपका पसंदीदा शो टैक्स गुरु, जहां हम नियमों के दायरे में रहकर टैक्स बचाने के एक से बढ़कर एक बेहतरीन तरीके आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं लक्ष्मण रॉय और हमारे साथ इस बार होंगे जाने माने टैक्स एक्सपर्ट शरद कोहली साहब, जो आपके सवालों का जवाब देंगे। कोहली साहब हमारे साथ स्टूडियो में हैं और मुझे लगता है कि आपको देख के बिल्कुल याद आ गई कि अब सावन आ चुका है।
जी हाँ, बिल्कुल। सावन का स्वागत करने के लिए आज आपको मैं हरा हरा दिखाई दे रहा हूँ।
वाह, तो हमारे दर्शकों को भी कुछ हरा हरा गिफ्ट करेंगे?
बिल्कुल, और ये तो देखिए, ये तो यहाँ तो हमेशा हरियाली रहती है।
<laughs> यहाँ हरियाली रहता है, इसलिए मैं कहता हूँ कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि हर बार शो में आपके लिए कुछ खास होता है।
टैक्स बचाना मतलब हरियाली।
और बता दूं इस बार शो में क्या कुछ खास रहने वाला है। दूर करेंगे I T R फॉर्म भरने की उलझने, बताएंगे कि आपके लिए कौन सा I T R form है जरूरी। विदेश में नौकरी कर रहे हैं तो कैसे बनती है टैक्स की देनदारी, और साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि जी एस टी कंपोजिशन स्कीम में कन्वर्ट होने के लिए क्या है कायदे कानून। इन सारे मुद्दों पर बातचीत करेंगे। लेकिन जुलाई का महीना है और हर इनकम टैक्स पेयर्स के लिए I T R income tax return भरना बेहद ज़रूरी होता है और इकतीस जुलाई आखिरी तारीख होती है, क्यों?
जी।
तो जब भी आई income tax return भरने जाते हैं तो मुझे सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि इतने सारे I T R form दिखते हैं कि कौन सा भरें, किसके लिए, हमारे लिए कौन सा है।
जी,
तो पहले तो कितने I T R form होते हैं वैसे?
कुल मिला के तो लक्ष्मण सात से भी ज्यादा होते हैं जी।
सात से भी ज़्यादा होते हैं। तो अगर कि चुनना हो तो आ, मैं अगर इंडिविजुअल के हिसाब से देखें, क्योंकि इंडिविजुअल ज़्यादा कम उलझे रहते हैं, इंडिविजुअल के लिए कौन सा I T R form ज़रूरी है, कैसे देखा जाए उनके सैलरी ब्रैकेट के हिसाब से?
पर तो दो क्राइटेरिया, एक तो आपकी इनकम का सोर्स क्या है और एक इनकम का क्वांटम कितना है, मतलब कितनी इनकम है।
हाँ,
तो अगर हम इनकम सोर्स से देखें लक्ष्मण, तो सबसे पॉपुलर सहज है जिसको फॉर्म वन कहते हैं, जिसमें अगर आपकी तीन सोर्स से इनकम हो, income from salary, income from house property एक घर से, और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, और पचास लाख तक है, तो आप फॉर्म वन कर सकते हैं। इसके
मतलब सहज के लिए पचास हजार पचास लाख से ज़्यादा आमदनी होगी तो फिर आप नहीं करेंगे, सहज नहीं रहेगा।
नहीं नहीं फिर सहज नहीं रहेगा, फिर वो फिर वो I T R to में चले जाएंगे आप।
अच्छा,
तो या तो पचास लाख क्रॉस हो I T R to आ गए, आप ही के सवाल से अगला भी आ जाता है I T R to, या आपके पास कैपिटल गेन इनकम है, या एक से ज्यादा मकान है तब भी I T R to आ गया। तो ये तो हो गया इसका। आप मान लीजिए आप बिजनेस करते हैं और profit and gains from business profession है और प्रोप्राइटरशिप चलाते हैं और आपकी दो करोड़ रुपए से ऊपर की आमदनी है, सेल है टोटल, तो फिर हम I T R three पर आ जाते हैं। पर यह नहीं है लक्ष्मण के I T R three में आप बाकी के सोर्सेज नहीं दिखा सकते हैं, मतलब जो जिस सोर्स का हमने मुख्यतः नाम लिया उसके अलावा बाकी सोर्सेज भी उसी फॉर्म में फिर जाएंगे।
दिखा सकते हैं। तो ये I T R three तक बात की, लेकिन इसके अलावा इंडिविजुअल के अलावा बात करें कि कंपनी भी कई सारे कॉर्पोरेट होते हैं, उनको भी I T R भरना होता है, तो मोटे तौर पर उनके लिए क्या पैमाना है?
जी हाँ, फिर I T R three से जब हम I T R four पर जाते हैं तो I T R four भी लक्ष्मण इंडिविजुअल्स भी प्रयोग कर सकते हैं, उसको हम सुगम कहते हैं।
अच्छा, सुगम कहते हैं।
पहले को सहज कहा, इसको हमने सुगम कहा। ये है प्रिजम्पटिव टैक्स, मतलब जो लोग बिना खाते मेंटेन किए, बिना बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन किए, जो प्रिजम्पटिव टैक्स का जहां आठ परसेंट छह परसेंट आपको प्रॉफिट दिखाना होता है, उसका लाभ उठाना चाहते हैं तो आप सुगम पे जाइए। फिर पांच चलता है फर्म्स पे, जो पार्टनरशिप फर्म्स होती हैं, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स होती है, छह कंपनी पे आ जाता है, फिर उसके बाद सात चैरिटेबल ट्रस्ट वगैरह होती हैं। तो मैं इंडिविजुअल के लिए अगर हम गिने लक्ष्मण, तो पहले के चार जरूरी फॉर्म्स हैं,
चार जरूरी फॉर्म्स है। एक इन सारे को समाप्त करते हुए एक आखिरी सवाल पूछूंगा कि किसी के पास सैलरी से आमदनी होती है, लेकिन सैलरी के अलावा भी थोड़ी बहुत आमदनी उसको हो जाती है अलग सोर्स से, तो बिजनेस के सोर्स से कहें, किराए से आमदनी हो जाती है और सब मिला के पचास लाख से ज़्यादा होती है, तो फॉर्म कौन सा जाएगा उनके लिए? I T R two, I T R two उनके पास।
तो फिर तो टू हो गया फिर बिल्कुल। अगर पर पचास से कम होती है तो फिर आपने जितने नाम लिए ये फिर उस कैटेगरी के हिसाब से होगा। मतलब
अगर गलती से कोई दूसरा फॉर्म भर दिया तो कोई
नहीं, गलती से आपने दूसरा फॉर्म भर दिया तो आपकी वो डिफेक्टिव रिटर्न मान ली जाएगी।
डिफेक्टिव रिटर्न मान ली जाएगी। चलिए इसका खास ख्याल रखिएगा और इसके बावजूद कोई उलझन आपके पास हो तो बताइएगा, हम लोग पूरे महीने आपको बताते रहेंगे कि income tax return form के लिए भरने के लिए क्या है बारीकियां और आपको किन किन बातों का ख्याल रखना होगा। फिलहाल तो आपको आपने बताया कि कौन से फॉर्म आपके लिए बेहद उपयोगी है। आ, लेकिन income tax return form में एक और चीज़ होता है, वो होता है कई बार आप बकाया टैक्स भी चुकाना चाहते हैं I T R को लेकर, क्यों ऐसा होता है ना, तो सेल्फ असेसमेंट करते हैं, इस पर भी हम चर्चा करेंगे।
जी बिल्कुल, उसको सेल्फ असेसमेंट टैक्स।
लेकिन इस बीच कई सारे कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पहले उनका सवाल लेते हैं, फिर उस मुद्दे पर हम बातचीत करेंगे अलग से। सबसे पहले कॉलर हैं दिल्ली से जी डी शर्मा साहब हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। शर्मा जी नमस्कार,
हाँ नमस्कार सर, नमस्कार।
कैसे हैं आप?
नमस्कार, मैं मैं ठीक हूँ सर, आप कैसे हैं? मैं आपका Programme बहुत दिनों से देखता हूँ सर, और सारे I T R वगैरह जो भी मैं फाइल करता हूँ आपका प्रोग्राम देख के ही करता हूँ, तो खुद ही कर लेता हूँ सर, मुझे कोई दिक्कत नहीं आती थी।
बहुत बढ़िया, thank you. हम्म, खुद ही कर लेते हैं सारा कुछ? अरे वाह,
अभी पिछले इस साल मुझे थोड़ा सा एक प्रॉब्लम आ रही है।
हाँ बताएं।
आ, मेरे दो सवाल हैं सर।
हाँ
आ, एक तो ये है कि सर मैंने पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन में बॉन्ड लिए थे दो हज़ार ग्यारह में,
जी
ठीक है।
तो सर उसका अभी रिडेम्पशन हुआ है दो हज़ार इक्कीस दिसंबर में,
हम्म
हम्म,
तो उससे जो इनकम आई उसमें मेरा टेन परसेंट टी डी एस उन्होंने काट के दिया।
जी
अब मेरा सवाल ये है कि सर वो जो इनकम है उसको कैपिटल गेन में लिया जाएगा या इंटरेस्ट इनकम में मैं शो करूं, कैसे शो करूं? और दूसरा मेरा एक सवाल है सर कि मैंने P M V V Y योजना ली हुई है, प्रधानमंत्री भी
पहले पह, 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 पहले इस सवाल का जवाब देते हैं, फिर अगले सवाल का सवाल आपसे पूछूंगा, आप फोन लाइन पे बने रहिए। हाँ, इनके लिए क्या?
देखिए जी डी साहब के लिए पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के दो हज़ार ग्यारह के जिन ये बॉन्ड्स की बात कर रहे हैं, और इनको देखना पड़ेगा कौन सा है, क्योंकि तीन तरीके के बॉन्ड लक्ष्मण उस समय निकाले गए थे। एक थे कैपिटल गेन बॉन्ड, एक थे बॉन्ड जिसमें income from other sources capital gain के नहीं थे, और एक टैक्स फ्री बॉन्ड भी निकाले गए थे। तो जी डी साहब अगर क्या पता ये टैक्स फ्री हो, पर अगर टी डी एस कट गया है तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं, रिफंड ले सकते हैं, पर मुझे लग रहा है टैक्स फ्री शायद नहीं होंगे क्योंकि टी डी एस नहीं तो नहीं काटते। तो आप देखिए कि ये आपके इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वाले हैं या कैपिटल गेन। मुझे लग रहा है आपकी बात सुन के कि ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में जाके ऐड होगा, पर फिर भी मैं आपको सलाह दूंगा आप एक दफे चेक कर लें, क्योंकि तीनों तरीके के बॉन्ड्स पी एफ सी निकालता रहता है।
बिल्कुल, अगला सवाल क्या है शर्मा जी?
सर मेरा मैंने P M V V Y योजना, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में पंद्रह लाख रुपए लगाए हुए हैं।
ठीक है,
तो उससे सर हर महीने दस हजार रुपये मेरे को इनकम आती है। अब वो मैं वो जो इनकम है उसको मैं I T R में एज ए पेंशन इनकम में ट्रीट करूं और इंटरेस्ट इनकम ट्रीट करूं, ये मेरा एक सवाल था।
आ, जी नहीं जीडी साहब, आप उसको उसको इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में दिखाएंगे। जो आपके एक लाख बीस हजार हो गई, हर महीने दस हजार आ रही है, उसको आप इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में दिखाएंगे। ये कैपिटल गेन में नहीं आता है और पेंशन में भी नहीं आता।
कैपिटल गेन में नहीं आएगा, पेंशन में भी नहीं आएगा। चलिए, तो मुझे लगता है आपकी उलझनें दूर हो गई शर्मा जी, फिर भी कोई दिक्कत हो तो बताइएगा। और इस बीच हमारे साथ जुड़ चुके हैं संजीव जैन साहब फोन लाइन पे। संजीव जी नमस्कार,
नमस्कार जी।
बताएं क्या उलझन आपकी?
सर मैं ये पूछा था कि मैं अभी दो हज़ार बीस में रिटायर हुआ था,
हम्म
जी।
आ, तो मेरा पी एफ कटता था पहले,
हम्म
तो मैंने पी एफ अभी निकाला नहीं है, तो क्या वो टैक्सेबल है अभी अगर तीन साल बाद निकालूं मैं?
आ, संजीव जी, पी एफ की टैक्सेबिलिटी रिटायरमेंट के बाद तो नहीं होती, पी एफ एग्जेम्प्ट होता है। आप अगर उसके ब्याज का जानना चाहते हैं कि उसका जो ब्याज है, तो इनकम टैक्स एपेलेट ट्राइब्यूनल की एक रूलिंग आई थी जिस और एक सेक्शन ट्वेल्व टेन ट्वेल्व अगर आप पढ़ के देखें, उसमें लिखा है कि जब तक आप एम्प्लॉई रहते हैं तब तक के लिए तो वो ब्याज कर मुक्त रहता है, पर जैसे ही आप रिटायर होते हैं तो I T A T की रूलिंग भी है इसके सपोर्ट में, क्योंकि लक्ष्मण इसके इंटरप्रिटेशन से प्रॉब्लम आई थी कि एम्प्लॉय रहते हैं रिटायरमेंट के बाद, क्या एम्प्लॉय नहीं रहते, तो आप रिटायरमेंट के बाद एम्प्लॉय नहीं रहते, तो रिटायरमेंट के बाद जो पी एफ का संजीव जी इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल होगा। बाकी पी एफ विड्रॉ करना तो एग्जेम्प्ट होगा। मेरे ख्याल आप आप कंफ्यूज हो गए शायद, आप पूछना चाह रहे होंगे ब्याज क्या, क्योंकि पी एफ तो ये तो सर्वविदित है कि ये एग्जेम्प्ट है।
संजीव जी कुछ उलझन है कि आपके सवालों का जवाब मिल गया?
मैं बस ये पूछा था मैं, इंटरेस्ट जो मिल रहा है वो टैक्सेबल है या नहीं वो।
देखिए हमने हमने आपके मन की बात जान ली, हमें लग रहा था आप इंटरेस्ट पूछना चाहते हैं और गलती से आप प्रोविडेंट फंड बोल गए।
जी जी
जी
तो बिल्कुल, तो चलिए thank you so much.
जी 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 thank you.
आप देखते रहिए ऐसे शो, और कोई भी उलझन हो तो बताइएगा मुझे। और इस बीच हमारे पास एक ईमेल आया है सुमंगला जी का, जो कि विजयपुर कर्नाटक में रहने वाले हैं, और इनके साथ यह है कि इनका पेंशन और डिविडेंड से इनकी कमाई होती है, और शेयर बाज़ार में कुछ ये ट्रेडिंग भी करते हैं, लेकिन रेगुलर ट्रेडर नहीं है। तो ये कहना ये चाहते हैं ट्रेडिंग में कई बार इनको नुकसान हो जाता है, तो नुकसान जो होता है क्या उस नुकसान को डिविडेंड से जो उनकी आमदनी होती है, क्या डिविडेंड से होने वाली आमदनी के साथ उसकी भरपाई कर सकते हैं?
देखिए, अगर तो ये इंट्राडे ट्रेडिंग है लक्ष्मण, मतलब आप रोज खरीदा, दिन में खरीदा बेचा, तो फिर तो ये स्पेकुलेटिव हो जाएगा। अगर स्पेकुलेटिव लॉस है तो फिर इसको आप सेट ऑफ नहीं कर पाएंगे। पर अगर, अगर इसको आप एफ एंड ओ की तरह कर रहे हैं, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में आप कर रहे हैं, बिजनेस की तरह चला रहे हैं, उसमें लॉस हो रहा है, फिर आप क्योंकि वो बिजनेस लॉस होता है उसको आप सेट ऑफ कर पाएंगे। पर अगर इंट्राडे होगी तो नहीं कर पाएंगे। और अगर ये कैपिटल गेन वगैरह है तो फिर तो ये वैसे ही कैपिटल गेन में जाएगा, आप डिविडेंड के खिलाफ इसको सेट ऑफ नहीं कर पाएंगे।
सेट ऑफ करने का प्रावधान तो है, इसके पीछे कई सारी शर्तें जिसका आपको ख्याल रखना पड़ेगा।